प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ओ को ओ kab padhte hain। O Ko ओ kab padhte hain। देखिए, यदि किसी शब्द में ओ के बाद कोई व्यंजन हो, यदि किसी शब्द में ओ के बाद कोई व्यंजन हो और व्यंजन के बाद ई हो, यदि किसी शब्द में ओ के बाद कोई व्यंजन हो और व्यंजन के बाद ई हो तो वहाँ पर O Ko ओ पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए देखिए, यहाँ पर देखिए, ओ के बाद व्यंजन है एन, उसके बाद ई है, तो यहाँ पर इस वाले ओ का उच्चारण ओ होगा। तब हम इसका संपूर्ण उच्चारण करते हैं फो। इस फो में ओ का उच्चारण आपको स्पष्ट रूप से दिख रहा होगा। ठीक उसी प्रकार दूसरा है, ओ के बाद व्यंजन है एम और इसके बाद ई है, एम के बाद ई है, तो इसका संपूर्ण उच्चारण होगा होम। यहाँ पर ह में ओ का उच्चारण स्पष्ट है। ठीक उसी प्रकार यहाँ भी ओ के बाद व्यंजन है, व्यंजन के बाद ई है, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होगा होप। यहाँ भी ह में ओ का उच्चारण स्पष्ट दिख रहा है। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, O Ko ओ kab padhte hain। यदि किसी शब्द में ओ के बाद कोई व्यंजन हो और उसके बाद ई हो तो O Ko ओ पढ़ा जाता है। जैसे आपके सामने देखिए दिख रहा है फोन, होम, होप। इसको हमने आपको अच्छी तरह से समझा दिया है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.